तो फ्रेंड्स एक और IPO का एनालिसिस अब आपके सामने यहाँ पे आता हुआ देखने को मिल रहा है और डेफिनेटली जिस प्रकार से यहाँ पर लगातार आपको देखने को मिलेगा आईपीओ आते हुए देखने को मिल रहे हैं, भली वो मेन लाइन हो भली वो एसएमई हो यानी स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस। तो दोस्तों ये मेन लाइन का IPO नहीं है, ये बेसिकली दोस्तों आपको जो IPO आता हुआ देखने को मिलेगा वो एसएमई कंपनी का है और आज से ही ओपन होता हुआ देखने को मिला है। नाम है दोस्तों CONCORD control systems limited IPO। अब किस प्रकार की कंपनी है, किस प्रकार का दोस्तों कंपनी का कारोबार है, क्या करती हुई देखने को मिलती है, वो सब आपको इस वीडियो में बताऊंगा। एंड डेफिनेटली बाद में बात करेंगे कि क्या इस IPO के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, IPO के अंदर एप्लीकेशन लगाई जा सकती है या फिर नहीं। तो दोस्तों बेसिकली ये ट्वेंटी सेवन यानी आज से ओपन होता हुआ देखने को मिला है, ट्वेंटी नाइन्थ को बंद होता हुआ देखने को मिल जाएगा। कंपनी के बारे में बात करें दोस्तों तो कॉनकॉर्ड जो है वो 2011 में चालू हुई थी। इनका दोस्तों जो बेसिकली बिजनेस आपको देखने को मिलता है वो है manufacturing and supply of coach related and electrification products for Indian railways and other railway contractors. तो दोस्तों बेसिकली कंपनी का काम किसका है, कंपनी का जो काम आपको देखने को मिलता है वो है रेलवे कोचेस का। किसका है? रेलवे कोचेस का दोस्तों ये कंपनी का काम रहता हुआ देखने को मिलता है। और इसमें कंपनी क्या करती है, इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोडक्ट्स हो गए इंडियन रेलवेज के और अदर रेलवे कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं वो करती हुई देखने को मिलती है। इसमें क्या क्या आ जाता है, इसमें दोस्तों आ जाता है inter vehicular coupler, emergency lightning system, brushless DC carriage fans, exhaust fans, ये सब आपको काम करती हुई देखने को मिलती है कंपनी। इसमें आपको देखने को मिलेगा केबल जैकेट्स, बैलोस, प्रोडक्ट्स जो इलेक्ट्रिफिकेशन में रिक्वायर्ड होते हैं जो कोचेस के अंदर दोस्तों, जिसमें आ जाता है बैटरी चार्जर, जो आपको बैटरी चार्जर लगता हुआ देखने को मिलता है, बैटरी चार्जर जिसमें two hundred, four forty, tensile testing machines, ये सब का बेसिकली काम करती हुई देखने को मिलती है। CONCORD कंट्रोल SYSTEM दोस्तों जो है वो अप्रूव्ड वेंडर है R R D S O, R D S O यानी research design and standard organisation से, ताकि ये मैन्युफैक्चर कर पाते हैं प्रोडक्ट्स इंडियन रेलवेज़ के लिए। तो बेसिकली दोस्तों इंडियन रेलवेज़ से ही इनका मोस्टली कारोबार आपको होता हुआ देखने को मिलता है। कंपनी के जो दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है वो लखनऊ और उत्तर प्रदेश में, Lucknow Uttar Pradesh with a total size at measuring over eighteen eighty square metres. तो आपको इस प्रकार का दोस्तों यहाँ पे कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है जो दोनों लखनऊ में सिचुएटेड है। कंपनी के की क्लाइंट जैसे मैंने कहा कि कौन कौन है, इंडियन रेलवेज है पूरी, जिसमें ईस्टर्न रेलवेज आ गया, southern eastern railways, southern east central railways, northern railways, east railway, east coast railway, north frontier railway. तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे कंपनी के जो आपको देखने को मिलता है वो रेलवेज है, लेकिन उसके अलावा भी ऐसा नहीं कि सिर्फ रेलवेज है। K E C international limited, L N T आपको देखने को मिलेगा, कल्पतरु पावर आपको आता हुआ देखने को मिल जाएगा इसके अंदर, आर वी एन एल, Feeder Lloyd corporation limited, Tata projects limited और बहुत सारे दोस्तों आपको इनके क्लाइंट्स देखने को मिलेंगे। तो कंपनी के पास जो क्लाइंटल बेस है ना, मैं आपको वो कह सकता हूँ वो बेहद स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है, बेहद बेहद स्ट्रॉन्ग। इस प्रकार का कंपनी का दोस्तों क्लाइंट बेस है। अब और बात करते हैं आगे, तो कंपनी की बात करते हैं अब रेवेन्यूज़ के ऊपर, किस प्रकार का कंपनी का बिजनेस रहता हुआ देखने को मिला, लेकिन मोस्टली कंपनी के नंबर्स किस प्रकार के हैं। तो देखिए दोस्तों, इकतीस मार्च 2020 को कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू था वो था करीबन 15 करोड़ 90 लाख के आसपास का, जिसमें कंपनी का मुनाफा 1 करोड़ 4 लाख का आया था। ये सारे नंबर्स लैक्स में। इकतीस मार्च 2021 में अगले साल आपको देखने को मिला कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 17 करोड़ का हो गया और मुनाफा 1 करोड़ 40 लाख के लगभग पहुंच गया। अब अगर आपको देखने को मिलेगा तो ये दो दो साल जो थे उसमें डेफिनेटली दोस्तों कोविड भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था, उसके बावजूद कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी मैनेज रही। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो इकतीस मार्च 2022 में कंपनी का जो रेवेन्यू है वो तीन इकतीस करोड़ का पहुंचता हुआ देखने को मिल गया, थर्टी वन करोड़ का, और कंपनी का मुनाफा टू करोड़ फिफ्टी एट लाख का हो गया। कंपनी के पास अब अगर आप देखेंगे रिजर्व जो है वो करीबन साढ़े सात करोड़ तक के पहुंच गए। कंपनी की नेटवर्थ माफ़ करेगा, रिजर्व जो है वो भी करीबन सात करोड़ तैंतीस लाख के। तो अपने आप में दोस्तों यहाँ पे कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी ग्रो होता हुआ देखने को मिल रहा है, फास्टली ग्रो होता हुआ देखने को मिल रहा है। जहां कंपनी 2020 में करीबन 8 करोड़ के टोटल एसेट्स रखती थी, आज आपको देखने को मिलेगा वो करीबन 14 करोड़ के हो चुके हैं। तो अपने आप में दोस्तों बिजनेस जो है वो ग्रो हो रहा है। क्यों ला रही है दोस्तों कंपनी IPO? कंपनी ला रही है ताकि अपने वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स पूरे कर सके, कुछ जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेज है और कुछ इशू एक्सपेंसेस है जिसको कंपनी को पूरा करना है। अब याद रखिएगा क्योंकि ये एसएमई इशू है तो डेफिनेटली दोस्तों इसमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आपको पता चलेगी अगर आप फर्स्ट टाइम लगा रहे हैं। तो याद रखिएगा इसकी दस रुपये की फेस वैल्यू है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर तक खुला रहेगा। पचपन रुपये प्रति शेयर दोस्तों कंपनी का प्राइस बैंड रखा गया है। अब दो हज़ार का लॉट साइज है, जैसे मैंने कहा कि अगर आप फर्स्ट टाइम लगाए तो आपको अलग लगेगा। दो हज़ार का लॉट साइज यानी आपको, आप सिर्फ इसके अंदर एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं और उस एक एप्लीकेशन के लिए आपको दोस्तों पूरे एक लाख दस हज़ार रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, ये बात इंपॉर्टेंट है। एक लाख दस हज़ार में आपको एक मिलता हुआ देखने को मिलेगा, एक ही लगा सकते हैं, मिनिमम मैक्सिमम कैपेसिटी एक ही होती है। ये इशू जो है वो ज़्यादा बड़ा आपको देखने को नहीं मिलता है, eight point three two crore rupees का इशू आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। अब ये दोस्तों अगर बात करें और इसके बारे में तो जैसा मैंने कहा रिटेल के लिए जो मिनिमम है और रिटेल के लिए जो मैक्सिमम कैपेसिटी मैक्सिमम लॉट्स है वो बेसिकली दोस्तों दो हज़ार शेयर्स का है, तो एक लाख दस हज़ार, क्योंकि अगर आप एस में लगा रहे हैं तो आपको सिर्फ एक लॉट ही मिलता है, ये बात इंपॉर्टेंट है। और कुछ इन्फॉर्मेशन समझ लीजिए। कंपनी का दोस्तों बेसिकली जो इशू है वो ट्वेंटी नाइन को बंद होगा, लेकिन चार तारीख को इसका अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा फोर्थ ऑफ अक्टूबर को, और इसकी जो लिस्टिंग है वो दस अक्टूबर को होती हुई देखने को मिलेगी। कंपनी की अगर अभी आप देखेंगे प्रमोटर्स की होल्डिंग जो हंड्रेड परसेंट की है वो इशू के बाद seventy three point five three percent की रहती हुई देखने को मिल जाएगी। कंपनी का प्रमोटर्स है mister Nitin Jain and mister Gaurav Lat, ये है दोस्तों कंपनी के प्रमोटर्स।
अब एक इंपॉर्टेंट बात आपको समझनी पड़ेगी दोस्तों, कॉनकॉर्ड के लिए अच्छी बात तो ये कि कंपनी का बिजनेस बहुत तेज़ी से ग्रो हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो एक बात यहाँ पे कही गई है जो अपने आप में बेहद इंपॉर्टेंट है कि कंपनी का एक मेजर कंसर्न क्या है कि इनकी जो डिपेंडेंसी है, डिपेंडेंसी वो गवर्नमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा है। जो आगे चल के कभी अगर डिले होता है पेमेंट्स या फिर सरकार की पॉलिसी चेंज होती है तो एक दिक्कत रह सकती है। अगर आप एफ वाई ट्वेंटी टू के अर्निंग्स देखेंगे तो कंपनी के पास issue appears fully priced, cash surplus investors may consider investment with a medium to long term perspective. Listing gain भी होता हुआ देखने को मिलेगा मिलेगा, लेकिन यही कि जैसा हमने कहा कि जो दिक्कतें कहाँ आ सकती है, delayed payments, change in policy पे, क्योंकि इनका जो मोस्टली डिपेंडेंसी है वो गवर्नमेंट के ऊपर, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट भी आप लेके चल सकते हैं। अभी दोस्तों इसकी करंट ग्रे मार्केट के बारे में बात करें तो ग्रे मार्केट जो चलती हुई देखने को मिल रही है कॉनकॉर्ड की, वो पचपन रुपये के सामने फोर्टी सेवन रुपीज़ चलती हुई देखने को मिल रही है, यानी करीबन एक सौ दो रुपये पे listing, eighty five percent rupees, eighty five percent का दोस्तों बेसिकली प्रॉफिट यानी पचपन हज़ार रुपये का कम से कम सब्जेक्ट रेट्स दिखा रहा है। तो क्या इस S M E I P O के अंदर अप्लाई कर सकते हैं हमेशा दोस्तों, ये एक क्वेश्चन था। तो इसका साफ साफ आंसर ये है कि डेफिनेटली अगर आपको लिस्टिंग गेन चाहिए तो आप लगा सकते हैं। वैसे देखिए मिलना बेहद मुश्किल होता है। अगर अभी अभी का सब्सक्रिप्शन आपको मैं दिखाऊं, इसका जो सब्सक्रिप्शन निकल के आया है, तो अभी अभी में देखिए इशू जो है वो करीबन फाइव टाइम्स रिटेलर्स के द्वारा यानी सिक्स टाइम्स के आसपास जो आप है, एन आई एस के द्वारा two point one five times and Q I B के द्वारा पॉइंट फोर जीरो टाइम्स। तो सब्सक्रिप्शन तो बेहद शानदार निकल के आ ही रहा है। Two times already issue subscribe हो गया, बिकॉज बहुत काफ़ी छोटे एस एम ईज होते हैं। एस एम ईज का मतलब ही होता है कि छोटा इशू आने वाला है, तो अप्लाई करके अप्लाई डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन मैं उनको, उनको ही अप्लाई करने की सलाह दूंगा जो डेफिनेटली यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क भी ले सके। बिकॉज दोस्तों एस एम ई इशू है, लेट्स से अगर ये लिस्ट भी होता है तो बहुत बार दिक्कत क्या आ जाती है कि, अ, वॉल्यूम्स बहुत ज़्यादा नहीं हो पाती है इनके अंदर। जिस दिन लिस्टिंग डे होता है उस दिन बेसिकली दिक्कत कभी नहीं होती है, लेकिन जिस दिन लिस्टिंग डे के बाद निकल जाता है, यानी आप मान के चलिए दस तारीख को लिस्ट होगा, ग्यारह तारीख से होगा क्या कि वॉल्यूम्स जो है उसमें एक ड्रास्टिकली फॉल आता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये हमेशा एक मेजर दिक्कत रहती हुई देखने को मिलती है एस एम ईज़ के अंदर कि बहुत बार, अ, जो शेयर आप सेल करना चाह रहे हैं वो कर नहीं पाते बिकॉज आपके सामने बायर नहीं है। एंड क्योंकि दो हज़ार रुपये का, दो हज़ार शेयर्स का माफ़ करेगा एक लॉट है, तो वो अपने आप में एक मेजर दिक्कत है कि इतने सारे शेयर्स किस प्रकार से बेचे। आप चाहे तो टुकड़े टुकड़े में बेच सकते हैं, लेकिन ये है कि अगर आपका व्यू जिस प्रकार का है वो आपको समझना पड़ेगा। तो जैसा मैंने कहा कि ओनली रिस्की इन्वेस्टर्स ही पैसा लगाए, बाकी सब डेफिनेटली अभी मेन एंड इशू भी आते हुए आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें, अ, जो सबसे अभी नाम निकल के आ रहा है इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट का चार तारीख से खुलेगा, तो उसका भी एक डिटेल व्यू आएगा। तो डेफिनेटली यही है। बाकी ज़रूर आपको मैं ये कहूँगा कि आप एस एम ई के ऊपर सबसे पहले अपनी खुद की रिसर्च करिए, खुद की स्टडी करिए, उसके बाद ही लगाइए। मेरे कहने पे भी नहीं और किसी और के कहने पे भी बिल्कुल, S M E I P O के अंदर पैसा नहीं लगाना है। आपको जस्ट पैसा लगाना है कि अगर उस इशू के अंदर अच्छा सब्सक्रिप्शन ये देखकर भी नहीं, लेकिन अगर आपको कंपनी अच्छी दिख रही है तो डेफिनेटली वैसा लगाना है कि आपको पूरा कंपनी को समझना पड़ेगा। तो ये बात बेहद इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.